दोस्तों, tata motors की बात करें, स्टॉक के अंदर आज बहुत ही जबरदस्त तेजी बनी हुई है। एक तरफ तो बाजार में भयंकर गिरावट, बीएसई सेंसेक्स में करीब 1000 पॉइंट की गिरावट हो चल रही है और दूसरी तरफ tata motors के शेयर में 5% की तेजी। ये इशारा करिए कि स्टॉक जल्द ही बड़ा रॉकेट बन सकता है और इसकी जो प्राइस है वो 1000 को भी टच कर सकती है। अब यहाँ पे देखें तो जो सबसे बड़ी बात है, ये जो तेजी बनी इसके पीछे वजह है इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। पिछले सात क्वार्टर के बाद पहली बार कंपनी आ गई है प्रॉफिट में और वो भी भारी प्रॉफिट में। बिजनेस काफ़ी अच्छा है, ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है और ईवी सेगमेंट में कंपनी बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। लगातार बहुत सारे नए मॉडल लॉन्च किए जा रहे हैं और tata motors के जो ग्लोबल बिजनेस है वो भी काफ़ी अच्छा कर रहा है। सबसे जो बड़ी बात है कि चिप शॉर्टेज की जो प्रॉब्लम थी उसमें अब धीरे धीरे राहत मिलनी शुरू हो गई है। अब रेगुलरली चिप मिलने लगी और इस वजह से इनका प्रोडक्शन बढ़ने लगा है और डिमांड काफ़ी अच्छी है tata motors के शेयर यूनिट्स की। और आप ये देखें तो ये सारी बातें इशारा करिए कि आगे तेजी का दौर शुरू हो सकता है। तो अलग-अलग जो ब्रोकरेज हाउस है, चाहे ग्लोबल हो या हमारे डोमेस्टिक ब्रोकरेज हाउस, उनकी क्या राय है, उनके क्या टारगेट है tata motors को लेकर और कैसा रिजल्ट रहा है, रिजल्ट में क्या पॉजिटिव बातें रही, क्या निगेटिव बातें, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से और क्या इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस वी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग सवा एक का टाइम है। बीएसई सेंसेक्स की अगर बात करें तो 59,222 के स्तर पर है, जहां पे 982 पॉइंट की भारी गिरावट है। 1.63% गिर चुका है हमारा बीएसई सेंसेक्स और ये 1000 पॉइंट की गिरावट काफ़ी बड़ी है। अब ये जो गिरावट हो रही है, ये सबसे जो बड़ा इसमें सहयोग मिल रहा है वो है बैंकिंग शेयरों से। स्पेशल सरकारी बैंक बहुत बुरी तरह से गिर रहे और दूसरा बड़ा योगदान है अदानी ग्रुप के शेयरों से। अदानी ग्रुप को लेकर जो रिपोर्ट निकल कर आई यूएस की जो रिसर्च फर्म है, उन्होंने ये पूरा का पूरा मामला बिगाड़ा है और वहाँ पे जिस तरह से अदानी ग्रुप के शेयरों पर भरोसा नहीं किया गया, उसके बाद में अदानी ग्रुप के शेयरों में त्राही त्राही मची हुई है और इसी ने पूरे बाजार के सेंटीमेंट को बिगाड़ा है। अब tata motors की बात करें तो इस गिरते बाजार में आप देख सकते हो शुरुआत पॉजिटिव हुई 438 पर, इंट्राडे का लो 435 का और हाई है 453 का। फिलहाल स्टॉक 443 पर ट्रेड कर रहा है 5.74% की शानदार तेजी के साथ अभी एक बजे के आसपास। आपको ये पता ही होगा कोविड काल में स्टॉक 65 तक चला गया था, यानी बहुत नीचे, और उसके बाद ये स्टॉक ने जबरदस्त प्रदर्शन किया। आपको अगर पता होगा और मेरे रेगुलर वीडियो देखते होंगे तो उस समय मैंने आपको ये सजेस्ट किया था जब इसकी प्राइस सेवेंटी एटी रुपीज़ के आसपास थी, और मैंने इसका टारगेट भी आपको बताया था कि ये स्टॉक जल्दी ही साढ़े चार सौ तक जाएगा और आपको पता होगा ये 500 को क्रॉस करके आया है। बहुत ही ज़बरदस्त लोगों को रिटर्न दे चुका है और अब ये फिर से उसी लेवल से आगे बढ़ने को तैयार हो चुका है। तो ये आप समझ ही सकते हो कि बहुत कम समय में इसने लोगों को मालामाल किया था। जहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे 3 अप्रैल 2020 को इसकी प्राइस 65 के आसपास थी, तो वो स्टॉक आप देखें 14 जनवरी को 2022 को ये 509 के आसपास पहुंच गया था, यानी 540 का इसने हाई भी बनाया था इंट्राडे में, तो काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दे चुका है। अब ये फिर से दौड़ने को तैयार है।
पिछले एक साल के हिसाब से स्टॉक में फिलहाल भी टेन परसेंट की गिरावट है, क्योंकि फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर के आसपास स्टॉक था एक साल पहले। सिक्स मंथ के हिसाब से ही लगभग अब भी यहाँ पे फ्लैट आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, पॉइंट टू एट परसेंट की मामूली गिरावट है। फोर हंड्रेड फोर्टी टू के आसपास था छः महीने पहले भी, यानी छः महीने पहले की प्राइस फिलहाल आ चुकी है। एक महीने में स्टॉक ने ट्वेल्व परसेंट की तेजी बताई है और अगर हम फाइव डेज के रिटर्न की भी बात करें तो लगभग टेन परसेंट की इसने तेजी बता दी है। वॉल्यूम में आज जबरदस्त बढ़ोतरी है। पिछले एक महीने पहले इसका टू करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले भी टू करोड़ का वॉल्यूम था और आप देख सकते हो परसों भी टू करोड़ का ही वॉल्यूम था, लेकिन आज साढ़े बारह के आसपास फाइव करोड़ का वॉल्यूम हो चुका है और अभी बाजार शुरू है, ये वॉल्यूम और बढ़ेगा, यानी इसका जो वॉल्यूम है वो दस करोड़ तक जाने की पूरी संभावना है। अब आप देख सकते हो ये तेजी बनी है, इसके पीछे वजह कि पिछले कई क्वार्टर के बाद ज़बरदस्त प्रॉफिट बताया कंपनी ने, करीब two thousand nine hundred fifty eight को भी इसका बम्पर प्रॉफिट। पिछले साल देखो सेम क्वार्टर में ये one thousand five hundred sixteen को भी इसका इनको लॉस था। रिवेन्यू में भी twenty two point five percent की बढ़ोतरी के साथ में eighty eight thousand four hundred eighty nine का हमें इस बार टारगेट देखने को मिला। जेएलआर का बिजनेस भी बहुत दमदार है। अभी डाटा भी भी थर्टी थ्री परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पर बढ़ोतरी के साथ में three nine thousand eight hundred fifty three का यहाँ पे अभी डाटा देखने को मिला। मार्जिन जो एक्सपेंशन है उसमें भी ninety B P S year on year basis पे रहा है और उस हिसाब से इलेवन पॉइंट वन परसेंट के आसपास पहुँच गया। तो ग्लोबल मार्केट में भले ही इस समय दबाव दिखाई दे, उसके बावजूद भी कंपनी ने वापस बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया। अब यहाँ पे अगर हम देखें दिसंबर 2021 की बात करें, सेल्स इनका था टोटल 72,229 रुपीज़ का, जो क्वार्टर टू में बढ़ के पहुंचा था, आप देख सकते हो 79,611 रुपीज़ तक। लेकिन इस क्वार्टर में दिसंबर क्वार्टर में 88,489 रुपीज़ का इनका टोटल सेल्स रहा है। तो आप ईयर ऑन बेसिस पे देखें या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखें तो आपको सेल्स बढ़ता हुआ दिखाई देगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो दिसंबर 2021 में सेवन थाउजेंड सेवेंटी एट रुपीज़ के आसपास था। सितंबर क्वार्टर में ये घट के five thousand five hundred seventy rupees के आसपास पहुंच गया, यानी पिछले क्वार्टर में ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट घटा था, लेकिन इस बार कंपनी ने कमाल किया, इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ के ten thousand eight hundred twenty rupees के आसपास पहुंच गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत ही ज़बरदस्त बढ़ोतरी देखने को मिली, चाहे ईयर ऑन बेसिस पे देखें या क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा है। नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो पिछले साल सेम क्वार्टर में ये one thousand four hundred fifty rupees का भारी लॉस था। पिछले क्वार्टर में यानी क्वार्टर टू में इनको एट हंड्रेड नाइन्टी एट रुपीज़ का लॉस था, यानी लॉस में कमी आई, लेकिन इस बार कंपनी ने कमाल किया, थ्री थाउजेंड फोर्टी थ्री रुपीज़ का बम्पर प्रॉफिट हुआ। तो कंपनी ने एक तरह से ये देखें तो बहुत ही शानदार रिजल्ट दिया इस बार, और इसी वजह से यहाँ पे तेजी का दौर शुरू हो चुका है। जो तमन्ना हमें थी काफ़ी समय कंपनी प्रॉफिट में आई, ये बात अब जाके सच हुई है। सबसे जो अच्छी बात है, कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ को लगातार कम कर रही है। मार्च 2021 में जहाँ पे करीब देख सकते हो आप three lakh forty one thousand five hundred seventy rupees की इनकी लाइबिलिटीज़ थी, वो मार्च 2022 में घट के करीब three lakh twenty nine thousand sixty one को भी तक आ गई, और इस सितंबर क्वार्टर में देखें तो three lakh fifteen thousand six hundred forty rupees के आसपास आ गई। यानी लगातार कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ को भी कम कर रही है। आने वाले समय कंपनी पूरी से डेट फ्री होने वाली है। कैश फ्लो कंपनी का बड़ा मार्च 2021 में जहाँ पे three thousand two hundred thirty rupees के आसपास था, वो मार्च 2022 में बढ़ के six thousand four hundred fifty nine rupees के आसपास पहुंच गया। यानी कंपनी अंदर से फाइनेंशियली बहुत मजबूत हो रही है।
अब यहाँ पे देख सकते हो ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस नोमुरा की तरफ से इसमें बाई की कॉल दी गई है और उनका कहना है कि क्वार्टर थ्री में सेगमेंट में जो मार्जिन में काफ़ी अच्छा सुधार हुआ है और इन्होंने जो टारगेट रखा है वो फाइव हंड्रेड एट का टारगेट है। और यहाँ पे देख सकते हो कि जेएलआर की चिप सप्लाई की जो है उसमें काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है, उस वजह से क्वार्टर फोर का वॉल्यूम करीब 85,000 तक हो सकता है। यानी जो है इनका कहना है कि क्वार्टर फोर और भी शानदार हो सकता है और आने वाले समय ये जो टारगेट है और बढ़ते हुए दिखाई दे सकते हैं। दूसरी तरफ देखें तो ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस जेफरीज की तरफ से भी यहाँ पे क्वार्टर थ्री को लेकर काफ़ी ज़्यादा बुलिश दिखाई दे रही है ब्रोकरेज हाउस और उनका कहना है कि इनका एबिटा बहुत ही शानदार है और पिछले सात क्वार्टर के सबसे उच्च लेवल पे है जो 25% अधिक के आसपास है और इनकी व्हीकल की सेल अच्छी खासी बढ़ी है और बिजनेस और जो है जेएलआर का क्वार्टर फोर में काफ़ी शानदार रह सकता है और धीरे धीरे जो चिप की कमी है उसमें सुधार हो रहा है। तो इसीलिए उनका कहना है कि इसमें आपको खरीदारी करनी चाहिए। ऑर्डर बुक काफ़ी मजबूत है और ऐसे में इनका जो नेट लॉस है वो और कट घटता हुआ दिखाई देगा। उन्होंने जो टारगेट प्राइस सेट किया वो फाइव हंड्रेड सिक्सटी फाइव की है। इसके अलावा देखें तो हमारे घरेलू ब्रोकरेज हाउस मोतीलाल ओसवाल की तरफ से भी यहाँ पे टारगेट बाई की कॉल के साथ में फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का टारगेट दिया है और करंट प्राइस के हिसाब से इसमें काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, ट्वेंटी फाइव परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। उनका कहना है कि जेएलआर और कमर्शियल व्हीकल का जो सेगमेंट में कारोबार है काफ़ी अच्छा रहा है और सप्लाई साइड भी काफ़ी सुधार देखने को मिल रही है। कमोडिटी की प्राइस में कमी आने का भी फ़ायदा हुआ क्योंकि इनका जो मटेरियल है वो सस्ता मिला इनको और इसके हिसाब से देखें तो आने वाले समय इसकी और तेज़ी आने की संभावना बनेगी। इसके अलावा हमारे domestic brokerage house Yes Securities में भी इसमें बाई की कॉल दी है, उन्होंने जो टारगेट दिया वो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी का है और यहाँ पे देख सकते हो इस लेवल से ट्वेंटी फोर परसेंट की तेज़ी देखने को मिल सकती है। उनका कहना है कि काफ़ी शानदार जेएलआर का प्रदर्शन रहा इस बार और आंकड़े बहुत ही बेहतरीन रहे और इसके बाद में आने वाले समय इसमें तेज़ी का दौर शुरू हो सकता है। अब यहाँ पे अगर हम tata motors की बात करें तो इसमें बहुत बड़े बड़े म्यूचुअल फंड ने भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। इसमें आप देखें तो H D F C flexi cap direct ने यहाँ पे टू हंड्रेड सेवेंटी वन को भी इसका इन्वेस्टमेंट करके पॉइंट एट फोर परसेंट की होल्डिंग ली है। निप्पॉन इंडिया लार्ज कैप ने यहाँ पे टू हंड्रेड थर्टी रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया, one point eight five percent की होल्डिंग ली है। Mirae asset emerging blue chip ने यहाँ पे टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया है, पॉइंट नाइन फाइव परसेंट की होल्डिंग ली है। निप्पॉन इंडिया टैक्स सेवर ने टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करके वन पॉइंट एट नाइन परसेंट की होल्डिंग ली है। केनरा रोबेको ब्लू चिप ने यहाँ पे fifty four point three one rupees का इन्वेस्टमेंट किया है और पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट की होल्डिंग ली है। H D F C top hundred ने यहाँ पे टू हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करके पॉइंट नाइन एट परसेंट की होल्डिंग ली है। ICICI Pru transformation and logistic fund ने टू हंड्रेड एटीन रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया है और एट पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट की होल्डिंग ली है। H D F C balance advantage fund ने वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया है, पॉइंट थ्री फोर परसेंट की होल्डिंग ली है। S B I balance advantage fund ने वन हंड्रेड सेवेंटी फोर रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करके पॉइंट सेवन सेवन परसेंट की होल्डिंग ली है। यूटीआई ट्रांसपोर्टेशन एंड लॉजिस्टिक ने वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया है, एट पॉइंट वन सिक्स परसेंट की होल्डिंग ली है। तो ये तो आप देख सकते हो इंडिया के बड़े बड़े म्यूचुअल फंड यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। और अब तो रिजल्ट भी काफ़ी शानदार हमने देखा है। यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हो, प्रमोटर की होल्डिंग forty six point three nine percent है जो काफ़ी अच्छी है। एफ आई की बात करें तो एफ आई की होल्डिंग थर्टीन पॉइंट एट परसेंट की है, पिछले क्वार्टर के मुकाबले घटी है, 14.13 थी सितंबर में। लेकिन अगर आप इसको जून क्वार्टर से कंपेयर करें तो अभी भी होल्डिंग आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। जून में इनकी 13.71% की होल्डिंग थी और आपको ये पता ही होगा दिसंबर से लगातार एफआई बाजार में बिकवाली कर रहे हैं, लेकिन उनकी बिकवाली इतनी ज़्यादा नहीं है इसमें, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो कि ये राकेश झुनझुनवाला ग्रुप का सबसे पसंदीदा स्टॉक है, उनका काफ़ी अच्छा बड़ा निवेश है। डीआई की बात करूँ, उन्होंने इस होल्डिंग को बढ़ाया है, 14.75% थी सितंबर में, अब बढ़ के वो 15.21% हो गई है। गवर्नमेंट की भी यहाँ पे 0.14% की होल्डिंग है। जनरल पब्लिक के पास 24.36% के शेयर है दिसंबर में, जबकि पिछले क्वार्टर में 24.5% के आसपास है, तो जनरल पब्लिक के शेयर घटे हैं। कुल मिला के ये स्टॉक रॉकेट बनने को तैयार है। मुझे लग रहा है कि आने वाले 2 से 3 साल के स्टॉक अगर आप होल्ड कर लेते हो तो ये आराम से 1000 का टारगेट दिखा सकता है। तो निवेश आपको कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.